कह दो बच्चों इन किताबों से कुछ देर की खामोशी थी, अब शोर आएगा, तुम्हारा वक्त आया था, हमारा दौर आएगा। हेलो मेरे प्यारे शेर शेर न्यू, आप सभी का दिल खोल के स्वागत है आपके प्यारे से यूट्यूब चैनल M CLASSES पर। दोस्तों आज का ये वीडियो आपकी परीक्षा 2024 को नस्ते नाबूद करने के लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाली है। आप सभी बच्चों ने केमिस्ट्री का बच्चों मॉडल प्रश्न पत्र तो कर ही लिया होगा जो हमारे Jac board ने जारी किया था, और बच्चों एक ही सेट Jac board ने जारी किया है इस साल, और एक ही सेट आपका जारी होगा, दूसरा सेट आपका जारी नहीं किया जाएगा। लेकिन बच्चों आप सभी के लिए खुशखबरी है, हमने अपने स्तर पर आप सभी के लिए केमिस्ट्री का एक मॉडल सेट टू बच्चों रेडी किया है, और इसमें से बच्चों पूरे पूरे चांस है कि आपके एग्जाम में क्वेश्चन फंसेगा ही फंसेगा। आज बच्चों इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी को इस मॉडल सेट के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सोल्व करवाने वाला हूं, तो वीडियो काफ़ी शानदार होगा, इसीलिए बच्चों आप वीडियो को बिल्कुल मिस मत कीजिए। साथ के साथ जिन बच्चों ने अभी तक व्हाट्सअप ग्रुप ज्वाइन नहीं किया है भाई, तो nine zero two four seven nine six four one zero पर व्हाट्सअप मैसेज कर दीजिए, हम आपको ग्रुप के अंदर ऐड कर देंगे ताकि आपको क्लासों का अपडेट मिल सके। और साथ साथ यदि चैनल पहली बार विजिट किए हो तो आप सभी से रिक्वेस्ट करता हूं यार चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को अपने दोस्तों के पास शेयर कर दीजिएगा। तो स्टार्ट करते हैं बच्चों आज का क्वेश्चन फर्स्ट। मेरे प्यारे शेर शेर दिल खोलकर आप सभी बैठ जाइए, आप सभी के सामने पहला क्वेश्चन आ चुका है। आपसे पूछ रहा है निम्नलिखित में से कौन लौह चुंबकत्व प्रदर्शित करता है। देखो लौह चुंबकत्व प्रद-, लौह चुंबकत्व वही प्रदर्शित करेगा जो आपका क्या रहेगा भाई, लौह चुंबकीय आपका पदार्थ रहेगा। याद कीजिए बच्चों, आप सभी ने पढ़ा होगा जो आपका आयरन होता है, जो आपका लोहा होता है, वो आपका क्या है, लौह चुंबकीय पदार्थ होता है, जो आपका क्या दर्शाएगा, लौह चुंबकत्व गुणों को दर्शाएगा। यदि बच्चों आपसे एग्जाम में पूछ ले कि आयरन का परमाणु क्रमांक कितना है, तो आपको बताना है 26 इसका परमाणु क्रमांक होता है। चलते हैं बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन में आपसे पूछ रहा है कि एक किलोग्राम विलायक में उपस्थित विलेय के मोलों की संख्या को कहते हैं। बताइए बच्चों, डेफिनेशन का सवाल है, ये किसकी डेफिनेशन है, मोलरता, नॉर्मलता, फॉर्मलता या फिर मोललता। ये बच्चों आपकी जो डेफिनेशन है ये आपकी मोलरिटी है, यानी कि आपकी मोललता की डेफिनेशन होती है, इसीलिए आपका ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल बच्चों सही आंसर आपका चला जाएगा। बात करते हैं बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो अगला क्वेश्चन देखिए क्या है बच्चों, आपको जवाब देना है बच्चों, आपको बैठना नहीं है। कमेंट बॉक्स आपकी सेवा में खुला हुआ है, फटाफट अपने जवाब छापते हुए चलिए। आपसे पूछ रहा है किसी विलयन के 200 ml में 2 ग्राम आपने क्या घोल दिया भाई, NaOH आपने घोल दिया, तो आपसे पूछ रहा है विलयन की मोलरता बतानी है, तो मोलरता क्या हो जाएगी बच्चों। आप इसको कैलकुलेट करते हो तो आपकी जो मोलरता आने वाली है वो 0.25 आ जाएगी, इसीलिए आपका ऑप्शन नंबर बच्चों ए बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। बात करते हैं बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन क्या है, ध्यान दीजिएगा।
एक एम चीनी के विलयन का हिमांक अवनमन एक एम सोडियम क्लोराइड के विलयन के हिमांक अवनमन से होता है। याद रखिए ये हमेशा क्या होता है भाई, मैक्सिमम होता है, यानी क्या होता है भाई, अधिक होता है। इसीलिए आपका ऑप्शन नंबर बच्चों ए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। बच्चों बात करते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, जवाब देने का आपको पूरा प्रयास करना है। पूछ रहा है एक इलेक्ट्रॉन का मानक ऑक्सीकरण विभव प्लस का 0.76 वोल्ट है, इसका मानक अवकरण विभव आपसे पूछा जा रहा है। बाबू बिल्कुल फर्जी सवाल है। क्या है? बिल्कुल फर्जी सवाल है। कभी भी आपसे मानक अवकरण पूछे और आपको मानक ऑक्सीकरण विभव दे रखा हो तो ये प्लस का मिलेगा आपको। सिर्फ आपको मानक अवकरण विभव निकालने के लिए इसमें सिर्फ माइनस का चिन्ह बच्चों लगाना है, आपका आंसर आपको मिल जाएगा। तो ऑप्शन नंबर आपका चला जाएगा सी बच्चों, आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। बात करते हैं बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो बच्चों यदि अभी तक आपने संजीवनी गैस पेपर परचेज नहीं किया है तो भैया अभी भी बेस्ट ऑफर चल रहा है। मात्र डेढ़ सौ रुपये में आप क्लास ट्वेल्थ फिजिक्स का गैस पेपर परचेज कर सकते हो। ये पूरा गैस पेपर आपके एग्जाम पैटर्न पर आधारित है और एग्जाम में 100% लड़ने की गारंटी है, एक भी क्वेश्चन आउट नहीं होगा। यदि एक भी क्वेश्चन एग्जाम में आउट होता है तो आपको दुगना पैसा रिटर्न कर दिया जाएगा। यदि आप भी इस बेस्ट ऑफर का फायदा उठाना चाहते हो तो फास्ट हमें इस नंबर पर कॉल कर लीजिए nine zero two four seven nine six four one zero पर। हम आपको इसके बारे में कंप्लीट इंफॉर्मेशन दे देंगे। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है आप सभी के सामने, आपसे पूछ रहा है कि लेमड़ा NaCl बराबर होता है, तो ये लेमड़ा Na बच्चों प्लस और आपका प्लस लेमड़ा Cl minus बच्चों होता है। तो आप देख सकते हो आपका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट आंसर आपका चला जाएगा। बात करते हैं बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो अगला क्वेश्चन देखिए आप सभी के सामने आने वाला है। बच्चों आप जवाब दीजिए फटाफट, आप कमेंट बॉक्स को बिल्कुल भर दीजिए। आपसे पूछ रहा है अर्ध सेल समीकरण है बच्चों, इसका मानक इलेक्ट्रोड विभव आपको दिया हुआ है और आपसे विद्युत वाहक बल बच्चों पूछा जा रहा है। तो बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। तो बच्चों इसको यदि आप कैलकुलेट करते हो तो आपको मिलने वाला है प्लस का जीरो पॉइंट थ्री फाइव वोल्ट आपका आंसर आ जाएगा। तो आपका ऑप्शन नंबर बच्चों बी बिल्कुल राइट आंसर चला जाएगा। बात करते हैं बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, आपसे पूछ रहा है कि विद्युत की वह मात्रा जो AgNO3 विलयन से 108 ग्राम सिल्वर मुक्त करता है वो क्या है। बच्चों ये आपका एक फेराडे होता है। क्या होता है? एक फेराडे होता है। तो आपका ऑप्शन नंबर ना ए बिल्कुल राइट आंसर आपका चला जाएगा। बात करते हैं बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, तो बच्चों अगला क्वेश्चन है आप सभी के सामने, अभिक्रिया ए से बी के लिए वेग का निरूपण निम्नलिखित में से किसके द्वारा होगा? बहुत ही शानदार लाजवाब क्वेश्चन है बच्चों, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम को नस्ते नाबूद करने के लिए। इसको आप ध्यान से कर कर जाना बच्चों। ये है होता है आपका माइनस डी बी बटा में डी टी के बच्चों ये इक्वल टू होता है, तो इसलिए आपका ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की बच्चों। तो अगला क्वेश्चन देखिए क्या है। वाह जी वाह, क्या बात है, वाह क्या बात है, लाजवाब बच्चों क्वेश्चन है आप सभी के सामने, इसको बिल्कुल आप फोड़ दीजिए। आपसे पूछ रहा है प्रथम कोटि की अभिक्रिया के वेग स्थिरांक की इकाई क्या होती है। बिल्कुल फर्जी सवाल है भाई, क्या है, फर्जी सवाल है। इसका होता है भाई समय इनवर्स। क्या होता है, समय इनवर्स होता है। अरे बाबू समय नहीं है, पढ़ ले, अब भी मौका है, मौके पे चौका मार दे। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की बच्चों। तो अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में से हार्नियस की समीकरण कौन सी है। हार्नियस की समीकरण आप सभी को बच्चों बतानी है, कौन सी समीकरण होगी। तो बच्चों याद रखिए हार्नियस जो समीकरण होती है ना, के इक्वल टू ए डॉट में ई की पावर ई ए अपॉन में आर टी होता है। आप इसको देखोगे ना तो आपको दो ऑप्शन नजर आएंगे बच्चों, एक तो ऑप्शन नंबर ए और एक आपको ऑप्शन नंबर सी। बच्चों ये गलती से लिख गया है, चाहे आप ए को टिक मार दीजिए चाहे आप सी को टिक मार दीजिए, फिलहाल दोनों ही आंसर क्या है आपके बिल्कुल सही है। तो बात करते हैं बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो अगला क्वेश्चन देखिए बच्चों क्या है, आपसे पूछ रहा है निम्नलिखित में से कौन जो है छद्म प्रथम कोटि की अभिक्रिया है। छद्म प्रथम कोटि की रिएक्शन कौन सी है भाई, ये आप सभी को बताना है। तो बच्चों जो आपकी पहली रिएक्शन लिखी हुई है ना, पहली रिएक्शन ये क्या है आपकी छद्म कोटि की रिएक्शन है मेरे प्यारे बाबू, तो इसलिए आपका ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही आंसर चला जाएगा। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की बच्चों। तो अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, आपसे पूछ रहा है निम्नलिखित में कौन एंजाइम चीनी को ग्लूकोज में फ्रुक्टोज में परिवर्तित कर देता है। यानी कि एंजाइम जो है चीनी को ग्लूकोज में बदल रहा है और किस में बदल रहा है, फ्रुक्टोज में बदल रहा है। उस एंजाइम का आपको नाम बताना है। चार एंजाइम है बच्चों, चारों में से सही आंसर आपको चुनना है। तो ये आपका होता है भाई इन्वर्टस। कौन सा एंजाइम, इन्वर्टस आपका एंजाइम बच्चों बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। तो डी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। बात करते हैं बच्चों हम नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो देखिए बच्चों क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित में से हंसाने वाली गैस किसे कहते हैं। हंसाने वाली गैस मतलब बच्चों लाफिंग गैस की बात आपसे कर रहा है। तो लाफिंग जो गैस होती है बच्चों वो आपकी होती है नाइट्रस ऑक्साइड, यानी कि आपका ऑप्शन नंबर बच्चों बी बिल्कुल राइट आंसर आपका हो जाएगा। बात करते हैं बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन क्या है बच्चों, कॉपर जिसका परमाणु क्रमांक कितना है 29 है, इसका आपको इलेक्ट्रॉनिक विन्यास बताना है। बच्चों इलेक्ट्रॉनिक विन्यास के लिए आप देख लीजिए 29 आप इलेक्ट्रॉन काउंट कर लीजिए। ऑप्शन नंबर बच्चों बी को थोड़ा ध्यान से देखिए जो आपका आर्गन है बच्चों, आर्गन जो आपका है वो कितने पर आता है, अट्ठारह पर आता है, दस इसके पास है डी में और एस के पास कितना है एक, ऐड करते हो तो आपको कितने मिलने वाला है, ट्वेंटी नाइन आपको मिलने वाले हैं। तो इसीलिए आपका ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही आंसर चला जाएगा। बात करते हैं बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन पूछ रहा है निम्न में से कौन सी संक्रमण धातु अधिकतम ऑक्सीकरण अवस्था दर्शाती है? मैक्सिमम ऑक्सीकरण अवस्था कौन सी धातु दर्शाएगी, ये आप सभी को बताना है। तो आप जो मैग्नीज होती है ना बच्चों, वो सबसे ज्यादा ऑक्सीकरण अवस्था दर्शाती है, इसीलिए आपका ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही आंसर चला जाएगा। बात करते हैं बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, आपसे पूछ रहा है निम्नलिखित में से किसमें अयुग्मित इलेक्ट्रॉनिक संख्या सर्वाधिक है? तो ये आपका टी आई प्लस में थ्री में बच्चों हो जाएगा, तो इसीलिए आपका ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की बच्चों। तो अगला क्वेश्चन है आवर्त सारणी में लेंथेनाइड तत्व निम्नलिखित में से किस ब्लॉक के अंतर्गत आते हैं? ये आपके आएंगे बच्चों एफ ब्लॉक के अंतर्गत। लेंथेनाइड बच्चों, एक्टिनाइड और लेंथेनाइड श्रेणी आपने पढ़ी होगी, इसीलिए आपका डी आंसर जो बिल्कुल सही आंसर चला जाएगा। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की बच्चों। तो अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, आपसे पूछ रहा है कि N आई सी ओ फोर में निकल की ऑक्सीकरण अवस्था आपको बतानी है। तो इसमें जो निकल की जो ऑक्सीकरण अवस्था है ना प्यारे बच्चों, वो आपकी कितनी होने वाली है, जीरो होने वाली है। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की बच्चों। तो अगला क्वेश्चन है F E C two O four का थ्राइज माइनस का थ्री जटिल आयन में लोहे आयन की समन्वय संख्या कितनी है? तो इसके में समन्वय संख्या है बच्चों प्लस की सिक्स, ऑप्शन नंबर आपका सी बिल्कुल राइट आंसर चला जाएगा। बात करते हैं बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो अगला क्वेश्चन है आपसे पूछ रहा है pyridine C six H five N बच्चों फॉर्मूला है किसका, पिरीडीन का। निम्नलिखित में से किस प्रकार का लिगेंड है? ये बच्चों आपका लिगेंड है ट्राइट्रेटर लिगेंड, यानी कि ऑप्शन नंबर बच्चों आपका सी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, पूछ रहा है N I C N four minus two ion की ज्यामिति निम्नलिखित में से क्या है? ज्यामिति आपको बतानी है। ये बच्चों आपका होता है वर्ग समतलीय। क्या होता है? वर्ग समतलीय। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की बच्चों। तो अगला क्वेश्चन आ चुका है एथिल ब्रोमाइड को अल्कोहलिक कास्टिक पोटास के साथ उबालना पर बनता है, क्या बनेगा बच्चों यदि हम इसको उबालते हैं तो? ये बनता है आपका एथिल अल्कोहल। अरे वही अल्कोहल जिसको पीने के बाद मनुष्य सब कुछ भूल जाता है। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की बच्चों। तो अगला क्वेश्चन है निम्न में से कौन सा यौगिक क्या है? प्रशीतक। प्रशीतक का मतलब होता है भाई ठंडा, तो ठंडा बताना है कौन सा, ये आपका सी एफ टू और सी एल टू बच्चों आपका हो जाएगा। डी ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर है। बात करते हैं बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, आप सभी से पूछ रहा है निम्नलिखित में कौन एलिल हैलाइड है? हैलाइड आपसे पूछ रहा है, एलिल हैलाइड, हैलाइड बच्चों यानी कि आपका आयोडीन, ब्रोमाइन, क्लोरीन सब क्या है, हैलाइड है बच्चों। तो बताइए क्या होगा राइट आंसर। तो बच्चों इसमें आपका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही आंसर चला जाएगा। बात करते हैं बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, आप सभी से पूछ रहा है बेंजीन के क्लोरोनेशन में अभिक्रियाशील पदार्थ है। तो इसमें बच्चों आपका हो जाएगा C L plus, option number आपका ए बिल्कुल सही आंसर चला जाएगा। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो बच्चों अगला क्वेश्चन क्या है, आपसे पूछ रहा है निम्नलिखित में से कौन क्रियाशील समूह प्राइमरी अल्कोहल में उपस्थित रहता है। तो इसमें जो रहने वाला है बच्चों वो माइनस का C H two O H होगा। तो ऑप्शन नंबर आपका बी बिल्कुल सही आंसर चला जाएगा। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है, पूछ रहा है डाई एथिल ईथर एवं मेथिल प्रोपिल ईथर है, क्या है बच्चों ये? ये आपके होते हैं मेरे प्यारे बच्चों मध्यावयवी, यानी कि ऑप्शन नंबर आपका बी बाबू बिल्कुल सही हो जाएगा। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन है फिनोल की अभिक्रिया ब्रोमीन जल के साथ होने से निम्नलिखित में कौन बनता है? इसमें बच्चा बनता है two four six tribromophenol, option number C बच्चों बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। बात करें बच्चों अगले क्वेश्चन की, तो अगला क्वेश्चन आप सभी के सामने आ चुका है, निम्नलिखित यौगिकों में कौन ऑक्सीकृत होकर कीटोन देता है? तो ये आपका आइसोप्रोपिल एल्कोहल हो जाएगा बच्चों, ऑप्शन नंबर ए। बात करें बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन की, तो अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, आप सभी से पूछ रहा है एल्डिहाइड का क्रियाशील मूलक कौन है? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है बच्चों, ध्यान से कर कर जाना। तो इसमें जो है आपका, आपका ऑप्शन नंबर बच्चों बी हो जाएगा, bond C double bond O bond आपका एच होने वाला है। बात करें बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन की, तो अगला, अगला क्वेश्चन क्या है बच्चों, निम्नलिखित में से किसके ऑक्सीकरण से एसीटोन प्राप्त होता है? तो ये आपका होने वाला है ऑप्शन नंबर सी बच्चों, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। बात करते हैं बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन की, तो अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में से किसके साथ कैनिजारो अभिक्रिया होती है? कैनिजारो अभिक्रिया आपको बतानी है, तो बताइए राइट आंसर क्या होने वाला है। तो बच्चों ये आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी बच्चों, बिल्कुल सही हो जाएगा। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन देखिए बच्चों क्या है, आपसे पूछ रहा है but one yne A G S O four तथा H two S O four के साथ अभिक्रिया कर देता है, क्या बच्चों ये देता है, आपको ये बताना है। तो याद रखिएगा बच्चों ये आपका ऑप्शन नंबर ए जो है रिएक्शन लिखी हुई है C H three C H two C O C H three बच्चों ये देता है। तो ऑप्शन नंबर आप ए बिल्कुल सही कर लीजिएगा। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की बच्चों, तो अगला क्वेश्चन है संतृप्त मोनोकार्बोक्सिलिक अम्ल का सामान्य सूत्र क्या होता है? तो इसका जो सामान्य सूत्र होता है ना वो C N H two N plus one C double O H बच्चों होता है, इसलिए आपका ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही आंसर आपका चला जाएगा। बात करते हैं बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन की, तो अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, आपसे पूछ रहा है सोडियम एसीटेट को सोडा लाइम के साथ गर्म करने पर निम्नलिखित में कौन बनता है, ये आपसे पूछ रहा है। तो ये आपका बनता है भाई सी एच फोर, तो ऑप्शन नंबर आपका ए बिल्कुल सही आंसर चला जाएगा। बात करते हैं बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन की, तो अगला क्वेश्चन देखिए बच्चों क्या होने वाला है। आप सभी को इस क्वेश्चन का जवाब थोड़ा ध्यान से बच्चों देना है। आपसे पूछ रहा है एक कार्बनिक यौगिक की अभिक्रिया N A H C O three के संतृप्त जलीय विलयन से कराने पर बुदाहट होती है, निम्न में से वह कौन सा यौगिक होगा? ये बच्चों आपका होता है एसिटिक अम्ल। ऑप्शन नंबर आपका सी बच्चों बिल्कुल सही आंसर चला जाएगा। बात करें बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन की, तो अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन सबसे निर्बल अम्ल है? निर्बल अम्ल आपको बताना है। ये आपका होता है भाई C H three C double O H, option number A बच्चों बिल्कुल सही हो जाएगा। बात करें बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन की, तो अगला क्वेश्चन है आपको बच्चों एक स्ट्रक्चर दी हुई है, निम्नलिखित में से कौन है, इसका आपको नाम बताना है। बच्चों N H three N H two जुड़ गया, क्या जुड़ गया? एन एच टू टू जुड़ गया, इसका मतलब यह है कि एमीन बन गया। क्या बन गया? एमीन। और कौन सा एमीन बन गया बच्चों? ये आपका प्राइमरी एमीन बन जाएगा। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही हो जाएगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है बच्चों आप सभी के सामने, ग्रेबियल थैलीमाइड संश्लेषण से निम्नलिखित में से किसका निर्माण होता है? निर्माण आप सभी को बताना है। इसमें बनता है बच्चों one degree amine, option number आपका ए हो जाएगा। बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की बच्चों, तो अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, आपसे पूछ रहा है इथाइल एमीन की अभिक्रिया निम्नलिखित में से किससे कराने पर एक रंगीन गंधहीन एवं अज्वलनशील गैस मुक्त होती है। तो इसमें आपका ऑप्शन नंबर सी आ जाएगा, N A N O two plus में H C L, option number C बच्चों आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, तो अगला क्वेश्चन में आपसे पूछ रहा है निम्नलिखित में से कौन हिंसबर्ग अभिकर्मक है। तो ये आपका जो बेंजीन सल्फोनामाइड है ना बच्चों, ये आपका हिंसक जो अभिकर्मक होता है वो आपका हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही कर लीजिएगा। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, तो अगला क्वेश्चन क्या है मेरे प्यारे दोस्तों, आपसे पूछ रहा है एमिनो अम्ल में पाए जाने वाला क्रियात्मक समूह का नाम आपको बताना है। तो एमिनो अम्ल में बच्चों क्रियात्मक समूह जो पाया जाता है वो आपका होगा कार्बोक्सिलिक अम्ल और माइनस बॉन्ड यानी सॉरी बॉन्ड एन एच टू दोनों समूह बच्चों इसमें पाए जाते हैं। तो ऑप्शन नंबर आपका डी बिल्कुल सही हो जाएगा। बात करते हैं बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन की, तो अगला क्वेश्चन ध्यान दीजिएगा क्या है, आपसे पूछ रहा है रतौंधी, रतौंधी बच्चों एक रोग है आंखों से संबंधित। रतौंधी निम्नलिखित में से किसकी कमी से होता है? अरे मेरे प्यारे बाबू, ये किसकी कमी से होता है? ये आपका विटामिन ए की कमी से होता है। बी ऑप्शन आप बिल्कुल सही कर लीजिएगा। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। देखिए अगला क्वेश्चन क्या है मेरे प्यारे बच्चों, निम्नलिखित में से कौन त्वेस्फीटर आयन बनाने में समर्थ है? तो ये बच्चों आपका ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो देखिए अगला क्वेश्चन क्या है मेरे प्यारे दोस्तों, सुक्रोज का जल अपघटन कहलाता है। सुक्रोज का जल अपघटन क्या कहलाएगा? ये आपका इन्वर्सन कहलाता है। ऑप्शन नंबर आपका डी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। बात करते हैं बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन बच्चों आप सभी के सामने आ चुका है, जवाब आपको देना है। निम्नलिखित में से किसकी इलेक्ट्रॉन बंधुता सबसे अधिक होती है? इलेक्ट्रॉन बंधुता, इलेक्ट्रॉन को बांधे रखने की क्षमता, ये बच्चों आपका होता है क्लोरीन। ऑप्शन नंबर आपका बी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। बात करते हैं बच्चों next question and final question की। ये आपका लास्ट एंड फाइनल क्वेश्चन है बच्चों, इसका आपको जवाब देकर जाना है। आपसे पूछ रहा है एसिटिल हैलाइड की अभिक्रिया क्लोरीन के साथ होने पर निम्नलिखित में से क्या बनता है? तो इसमें आपका बनता है एसिटिल क्लोराइड बच्चों क्या है, बन जाता है। बच्चों ये था आपका ऑब्जेक्टिव क्वेश्चनों का मॉडल सेट टू का वीडियो जो हमने खुद से बच्चों तैयार किया है आप सभी के लिए। I hope कि आपको ये वीडियो काफ़ी पसंद में आया होगा। यदि बच्चों अभी तक आपने व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया है तो अभी भी मौका है, nine zero two four seven nine six four one zero पर आप हमें मैसेज कर दीजिएगा, हम आपको ग्रुप के अंदर ऐड कर देंगे। और साथ साथ फिजिक्स का गेस पेपर लेना है बच्चों तब भी आप इसी नंबर पर हमें कॉल कर लीजिएगा। और चैनल पर पहली बार आए हो तो भाई चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि आने वाले दिनों में बच्चों धाकड़ तैयारी हम आप सभी को करवाने वाले हैं, चाहे वो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन हो चाहे वो आपके सब्जेक्टिव क्वेश्चन क्यों ना हो। तो मिलते हैं और एक बेहतर वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।